ब्लोग कॉंग्रिस कमिटी भिलायतीन चरोदा के द्वारा हाथ से हाथ जोडो अभ्यान की शुरुवात मंगलवार शाम से की गई ब्लोग कॉंग्रिस कमिटी भिलायतीन चरोदा के द्वारा हाथ से हाथ जोडो पद यात्रा की शुरुवात मंगलवार शाम से की गई वही पहले दिन ये यात्रा उत्तर डवरा पारा बजरंग बली मंदी से प्रारम होते हुए रेलवे कालोनी भिलायतीन पुलिस प्रेट्रोल पर्म बजरंग पारा से होते हुए सिरसा गेट के गयतरी मंदीर में विधी विधान के साथ पूजा पाठ कर समात की गई इस यात्रा में नगर निगम भिलाई चरोदा के महापव निर्मल कोस्रे ब्लॉक कॉंगरेस कमिटी भिलाई चरोदा के अध्यक्ष मनोज मनरिया सहीद बड़ी संख्या में कॉंगरेस के प्रदिकारी वो कारिकरता शामिल रहे साथी कॉंग्रेस की महिला कारेकरता भी यहां पर सामिल हुई इस पाद यातरा को लेकर महापौ निर्मल कोश्रे ने प्रतिक्रिया दी आज हाथ से हाथ जोड़ो यातरा की आज सुरुवाद की गई ये यातरा डबरा पारावाट से सुरू हुआ जो वाड नंबर नेरु नगरवाट उसके बाद अजाद चौंक वाड उसके बाद हम लोग बजरंग पारावाड चार वाड का आज हम लोगों ने किया है और कल भी हमारा यह जो यातरा है वो जारी रहेगा पुरे नगर निगम के 40 वाड में हमारा यातरा जाएगा इस यात्रा का मुख्य उदेश यही है कॉंग्रेस पार्टी हर जाती धर्म संप्रदाय को ले कर चलती है लेकिन कुछ दलों के द्वारा असांती फैलाने का काम सविधान को छेड़ छाड़ करने का काम किया जा रहा है हम लोगों को ये बताना चाहते हैं यात्रा के माध्यम से 36 गड़ की भूपेश सरकार ने जो जनकल्यान कारी योजना आम लोगों के लिए दिया है चाहे वो मितानीन बहने हो चाहे आंगन बाड़ी के कारकरता हो चाहे गाओं में रहने वाले कोटवार हो चाहे पटेल हो चाहे हमारे गड़ान समीती के संचालित करने वाले भाई हो चाहे हमारे युवा विरोजगार हो जो बारवी तक पढ़े लिखे हैं उनको अभी 25 रुपे विरोजगारी भत्ता दिया जा रहा है साथ हिसाथ बिलाई चुरोदा में चुकी सहर सरकार भी इनकी है लोगों की जो अपेक्छाय है भुपेश सरकार से और सहर सरकार से जो अपेक्छाय उनकी है उनको भी हम इस यात्रा के माद्यम से पूरा करना चाहते हैं यह यात्रा लगातार जारी रहेगा 40 वार्डो में यह यात्रा समापन होगा बरहाल दी यात्रा पहले दिन चार वाडों का ब्रह्मन करती हुई गुजरी वहीं महापवन ने बताया है कि पूरे 40 दिन वाडों में यात्रा की जाएगी Grand ACN News के लिए शैलेंद खरेकी रिपोर्ट